मित्रों नमः संस्कृताय। संस्कृत गंगा दारागंज प्रयागराज से मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। इससे पहले हम लघु सिद्धांत कौमुदी का अध्ययन करते हुए पंच संधि तक का भाग अध्ययन कर चुके हैं। उसके बाद आज से जो विषय आरंभ हो रहा है, यह विषय लघु सिद्धांत कौमुदी के छात्रों के लिए तो आवश्यक है ही, उसके साथ साथ विभिन्न परीक्षाओं में जहाँ शब्द रूपों को रखा गया है, सुबंतों को जहाँ रखा गया है, वहाँ भी ये बहुत ही आवश्यक है ये पाठ। तो इसलिए यह यूजीसी नेट की भी पाठ्यक्रम में जो छठी इकाई में है, उस पाठ्यक्रम की दृष्टि से भी छात्रों को यह पढ़ना चाहिए। सबसे पहले वो शब्द रूप को पढ़ेंगे। शब्द रूप को पढ़ने के लिए केवल शब्द रूप जानना आवश्यक नहीं होता है, वह शब्द रूप कैसे बनता है यह भी जानना बहुत जरूरी होता है। तो अब इसमें क्या है कि पहले भूमिका हम सामान्य रूप से जानेंगे कि शब्द रूप कैसे बनते हैं। तो एक बहुत बड़ा अधिकार है अष्टाध्यायी में, व्याकरण शास्त्र का सबसे बड़ा विषय है प्रत्यय। तीसरे अध्याय में आप देखेंगे व्याकरण में, तो तीसरे अध्याय का पहले पाद का पहला सूत्र है तीन एक एक, सूत्र है प्रत्ययः। यह प्रत्यय सूत्र है। इस सूत्र से प्रत्यय का अधिकार शुरू हो जाता है। भगवान पाणिनि कहते हैं कि इस सूत्र के बाद अब जो कुछ भी विषय बताया जाएगा वह सब विषय प्रत्यय का होगा। और यह व्याकरण का सबसे बड़ा विषय इसलिए है क्योंकि तीसरा अध्याय, चौथा अध्याय और पांचवा अध्याय, तीन अध्याय इस विषय के अंतर्गत अंतर्भूत हैं। तीसरे अध्याय में वो प्रत्यय हैं जो प्रत्यय धातु के बाद लगते हैं। अब धातु क्या होता है ये हम जब भुआदि इत्यादि का अध्ययन करेंगे तो जानेंगे कि जिससे कुछ क्रिया बताई जाती है वो धातु होता है। हम भुआदेव धातवः सूत्र को पढ़ चुके हैं कि जिससे कुछ क्रिया की अभिव्यक्ति हो, जाना, खाना, पढ़ना इत्यादि, वो धातु होते हैं। और जो कोई शब्द होते हैं जिसका कर्ता के पद के रूप में प्रयोग हो सकता है, सर्वनाम के रूप में प्रयोग हो सकता है, वो सब होते हैं शब्द, मतलब वैसे कर्ता पद इत्यादि शुभंत शब्द उसको बोला जा सकता है। तो अब इसमें इसके अधिकार में तीसरे अध्याय के सभी प्रत्यय धातु के बाद लगने वाले हैं, यानी तीसरे अध्याय के प्रत्यय को हमें नहीं लेना है अगर हमें शब्द रूप बनाने हैं तो। शब्द रूप ये रामा रामो रामा इत्यादि बनाना है तो तीसरे अध्याय का कोई भी सूत्र नहीं लेना है। आप देखेंगे इसमें लघु सिद्धांत कौमुदी में जो अब हम प्रकरण आरंभ कर रहे हैं इसमें ज़्यादातर सूत्र चौथे अध्याय के मिलेंगे। कहीं प्रसंगवश संधि इत्यादि के कार्य के लिए और कुछ अतिदेश करने के लिए पांचवें छठे के भी मिल जाएंगे, पर ज़्यादातर सूत्र आपको चौथे पांचवें अध्याय के मिलेंगे।
तो अब इसमें यानी आप सामान्य रूप से यह समझ गए कि सुबंत शब्दों की सिद्धि के लिए हम चौथे अध्याय को, अष्टाध्यायी को ध्यान में रखेंगे। वहाँ सबसे पहला सूत्र है ज्ञाप प्रातिपदिकात। वो सूत्र अभी तुरंत आगे जानेंगे हम, पर उस सूत्र में एक शब्द क्या है? प्रातिपदिकात। यह प्रातिपदिक क्या है, सबसे पहले वह जानना जरूरी है। जैसे मैंने बताया था कि व्याकरण शास्त्र में अगर शब्द बनाते हैं हम, कोई भी शब्द बनाते हैं, तो उस शब्द में दो घटक बहुत जरूरी होते हैं, एक प्रकृति, एक प्रत्यय। तो प्रत्यय घटक में हम जान गए कि प्रत्यय कितने के तीन अध्याय में है। प्रकृति वाला जो घटक है, मतलब जिससे जिसके बाद प्रत्यय लगता है, वह प्रकृति वाला घटक भी मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। मुख्य रूप से कभी-कभी वह धातु होता है और कभी-कभी वह प्रातिपदिक होता है। तो धातु क्या होता है, क्रिया वाला, वो हम बता चुके हैं। प्रातिपदिक क्या होता है वो जानने के लिए इस प्रकरण का पहला सूत्र हम पढ़ेंगे। इस प्रकरण का पहला सूत्र है अर्थवत अधातु। मैं सूत्र नहीं लिखूंगा पूरा, सूत्र अभी आपके सामने नीचे लिखा हुआ आ जाएगा। हम, मैं उसका पदच्छेद लिखता हूं जिससे यह सूत्र समझने में आपको आसानी हो। अर्थवत, फिर उसके बाद अधातु, इसके बाद अप्रत्ययः। इस सूत्र को समझना इसलिए आसान है क्योंकि इसके हर एक शब्द को हम हटा हटा के परीक्षा करेंगे। प्रातिपदिकम, यह संज्ञा है, प्रातिपदिक संज्ञा। आप अगर नेट जेआरएफ के परीक्षा की भी तैयारी करते हैं या और भी किसी परीक्षा की तैयारी करते हैं तो वहाँ यह परिभाषाओं में, व्याकरण शास्त्रीय परिभाषाओं में एक प्रातिपदिक परिभाषा भी है, प्रातिपदिक संज्ञा भी रखी गई है। उसके लिए दो ही सूत्र हैं, दोनों सूत्र हम आज पढ़ने वाले हैं। तो यह प्रातिपदिकम यानी प्रातिपदिक संज्ञा कह, कहलाता है। प्रातिपदिक किसे कहेंगे आप? प्रातिपदिक उसे कहेंगे जो अर्थवत हो, अधातु हो, अप्रत्यय हो, वह प्रातिपदिक कहलाता है। व्याकरण शास्त्र में एक नियम है, जहां भी प्रत्यय कहा गया है वहां प्रत्यय कहने से केवल प्रत्यय का बोध नहीं होता, वहां प्रत्यय कहने से प्रत्ययांत का भी बोध होता है। जैसे सुप तिंगंतम पदम, एक सूत्र हम पहले पढ़ चुके हैं, वो कहता है वहां सुप तिंग ऐसा कह दिया, सुप तिंग अंत कह दिया, वहां अंत कहा है। पर ऐसे भी बहुत सारे सूत्र मिलेंगे जहां केवल सीधे प्रत्यय का कह दिया गया है, सीधे प्रत्यय, कृत तद्धित समासाश्च, कृत तद्धित समास। कृत क्या है? कृत से आपको कृत प्रत्यय नहीं समझना है, कृत प्रत्ययांत समझना है। प्रत्यय का जहां ग्रहण किया है वहां प्रत्यय से आप दो चीज समझिए, एक प्रत्यय को तो समझे ही और दूसरा प्रत्ययांत को भी समझे। ठीक है, जहां भी पूरे व्याकरण शास्त्र में अगर प्रत्यय कहा गया है तो ये दो चीज समझना है प्रत्यय से।
अगर प्रत्यय की कोई संज्ञा हो रही है तो वह प्रत्यय की संज्ञा नहीं होगी, प्रत्ययांत की भी होगी। ठीक है? तो अब समझिए कि प्रातिपदिक किसे कहेंगे? प्रातिपदिक के बाद ही प्रत्यय होंगे तो वह प्रातिपदिक किसे कहेंगे? यह प्रश्न होगा। तो ये तीन चार, तीन गुण जिसके अंदर हो, वह प्रातिपदिक है। पहला गुण क्या है? कि वह अर्थवत होना चाहिए, यानी उसमें कोई अर्थ होना चाहिए, वह सार्थक होना चाहिए, अर्थ वाला होना चाहिए। अर्थवत शब्द में वैसे वो प्रत्यय है, मतुप प्रत्यय है कि तदस्यास्त्यस्मिन् इति मतुप। अर्थ जिसका है या अर्थ जिसमें है वह अर्थवत कहलाता है। अर्थ जिसका है या अर्थ जिसमें है वह अर्थ वाला कहलाता है, अर्थवत। अर्थवत का अर्थ क्या आप समझे आप? कि जो अर्थ वाला हो वह प्रातिपदिक कहलाता है। ठीक है, अब आप अपने मन में सोचते जाइए, एक एक शब्द को हटाते जाइए। मान लीजिए यह अर्थवत प्रातिपदिकम केवल कहा गया होता, अधातु हो और प्रत्यय न कहा गया होता, अप्रत्यय, तो क्या होता? जो अर्थ वाला है वही प्रातिपदिक बन जाता, तो धातु भी प्रातिपदिक बन जाता, क्योंकि धातु के भी अर्थ होते हैं, भू सत्तायाम, एध वृद्धौ, बाध संग, बाध विलोडने, ऐसे बहुत सारे धातु आते हैं।
ठीक होगा। हम्म।
तो ये जो धातु है, धातुओं के अर्थ है, अर्थ वाले धातु भी हो गए, धातुओं की भी प्रातिपदिक संज्ञा होने लगेगी। तो जब धातुओं की भी प्रातिपदिक संज्ञा हो जाएगी, जैसे राम शब्द की प्रातिपदिक संज्ञा होकर राम रामो रामः रूप चलता है, वैसे पठ की भी पठा पठौ पठा बनाने लगेंगे, ये आपत्ति आएगी, होगी ना। तो इसलिए अधातु कहा गया, मतलब वह जो अर्थ वाला है वह धातु नहीं होना चाहिए, जो भी अर्थ वाला है वह धातु से भिन्न होना चाहिए। तो धातु से भिन्न प्रत्यय भी एक होता है जिसमें अर्थ होता है। जैसे आप तव्य तव्य अनियर प्रत्यय देखेंगे तो उसका अर्थ क्या होता है? भाव और कर्म। तो ऐसे प्रत्ययों के भी अर्थ होते हैं, प्रत्यय भी अर्थ वाला है, धातु भी नहीं है प्रत्यय तो, है ना। प्रत्यय ना धातु है ना और अर्थ वाला भी है, तो दोनों कंडीशन लग रहे हैं। अगर अप्रत्यय शब्द नहीं होता, अर्थवत अधातु प्रातिपदिकम होता, तो प्रत्यय की भी प्रातिपदिक संज्ञा होने लगती। इसलिए कहा अप्रत्यय प्रातिपदिकम, प्रत्यय से भी वह भिन्न होना चाहिए, मतलब वह प्रत्यय भी नहीं होना चाहिए, प्रत्यय की भी प्रातिपदिक संज्ञा नहीं होती। अब
माने हर प्रत्यय का कुछ न कुछ अर्थ होगा।
हर एक शब्द, हर एक प्रत्यय का कुछ ना कुछ अर्थ होता है, बिना किसी अर्थ में कोई प्रत्यय आता ही नहीं। अगर कुछ अर्थ नहीं होगा तो कर्तरीकृत से कर्ता अर्थ होगा,
हम्म।
या भाव कर्म अर्थ होगा, करण अधिकरण अर्थ होगा, अलग अलग कारक अर्थ होंगे उसके। तो कुछ अर्थ नहीं होगा तो सुओजस इत्यादि जैसे प्रत्ययों की कर्ता से वो क्या कहते हैं, संख्या तो अर्थ होगा ही। तो बहुत सारे अर्थ होते हैं।
तो प्रत्यय भी, प्रत्यय की भी प्रातिपदिक संज्ञा नहीं होगी, इससे पता चला। और प्रत्यय की भी प्रातिपदिक संज्ञा नहीं होगी, इससे एक और अर्थ आपको लेना है कि प्रत्ययांत की भी प्रातिपदिक संज्ञा नहीं होगी। जहाँ भी प्रत्यय ग्रहण किया जाता है वहाँ प्रत्ययांत का भी ग्रहण किया जाता है। तो अब इस सूत्र का अर्थ सूत्र के शब्दों से ही निकल गया। अब वृत्ति इसके बाद पढ़ेंगे। सूत्र का अर्थ क्या है? जो अर्थ वाला हो, धातु से भिन्न हो, प्रत्यय से भिन्न हो, प्रत्ययांत से भिन्न हो, वह प्रातिपदिक कहलाता है। ठीक है। धातु तो अब देखिए यहाँ वृत्ति में आप देखेंगे तो लिखा होगा धातुम प्रत्ययम प्रत्ययांतम च वर्जयित्वा, धातुम प्रत्ययम प्रत्ययांतम च वर्जयित्वा अर्थवत शब्द स्वरूपम प्रातिपदिक संज्ञम स्यात्। यही लिखा है ना, धातु प्रत्यय और प्रत्ययांत को वर्जित कर दें। प्रत्यय में ही दो अंश हैं, प्रत्यय और प्रत्ययांत। धातु प्रत्यय और प्रत्ययांत को वर्जित कर दें तो ऐसा जो अर्थ वाला शब्द स्वरूप है वह प्रातिपदिक होता है। यहाँ समझने वाला बात यह है कि व्याकरण में एक सिद्धांत ऐसा है, थोड़ा सा और नीचे लेवल पर जाएंगे तो एक सिद्धांत यह है कि जितने भी शब्द हैं उसमें कोई ना कोई धातु है, कोई ना कोई प्रत्यय है। सभी सर्व, ऐसा भी एक मत आता है कि सभी नाम, जितने भी सभी सुबंत हैं, मतलब जो प्रातिपदिक बनते हैं, कुछ ना कुछ प्रत्यय लग के ही बनते हैं,
किसी न किसी धातु से
किसी ना किसी धातु से। सर्वाणि नामानि आख्यात जानी, ऐसा एक सिद्धांत भी निरुक्त में प्राप्त होता है। आख्यात से यानी कोई ना कोई धातु से ही बनते हैं हर एक शब्द। यहाँ तक कि निपातों को भी कोई कोई धातु से निपा बना लिया है, तो वैसे भी सिद्धांत मिलता है। इसका मतलब कि हर एक शब्द व्युत्पन्न शब्द, जितने भी व्युत्पन्न शब्द हैं, जितने भी व्याकरण से बनाए गए शब्द हैं, कुछ ना कुछ प्रत्यय लगा हुआ है। तो इस सूत्र को बनाना ही व्यर्थ हो जाएगा। होगा कि नहीं कि कोई ना कोई प्रत्यय तो, तो लगा ही होगा हर एक शब्द में। तो इसीलिए एक दो पक्ष हैं, एक व्युत्पन्न पक्ष है, एक अव्युत्पन्न पक्ष है। कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो सीधे सीधे उसमें व्युत्पत्ति नहीं देखी जाती, व्युत्पत्ति का चिंतन हम नहीं करना चाहते, व्युत्पत्ति देखना ही नहीं चाहते। और बहुत सारे शब्द ऐसे भी हैं जहां पे व्युत्पत्ति सोचना थोड़ा कठिन होता है। जैसे एक शकटी शब्द अभी प्रसंगवश याद आया, शकटी शब्द में कौन सा धातु है कौन सा प्रत्यय है, थोड़ा चिंतन करना कठिन है। कुछ उणादि शब्द भी होते हैं, उणादि, वह उणादि, उणादयो अव्युत्पन्नानि प्रातिपदिक, उणादि जो शब्द हैं वह अव्युत्पन्न प्रातिपदिक है, उसमें व्युत्पत्ति नहीं देखा जाता।
जैसे ऊती जूती आता।
हाँ, ऊती युति वो सब तो कृति तीन प्रत्ययांत से निपातित होकर बनते हैं, तो वो प्रत्ययांत हैं। पर ऐसे भी बहुत सारे शब्द हैं, करोड़ों की संख्या में शब्द मिल जाएँगे, जो शब्द में कौन सी धातु है, कौन सा प्रत्यय है, ये सब चिंता नहीं किया जाता। और फिर दूसरा पक्ष ये है कि मान लीजिए वह शब्द कृदंत है, फिर भी उसके हम कृदंतत्व की विवक्षा नहीं करते, हम उसका वह कृदंत है ऐसा नहीं बोलना चाहते, तो भी उसको इस सूत्र से प्रातिपदिक मान लेंगे। जैसे राम एक शब्द है, यहाँ उदाहरण मैं दे रहा हूँ राम, या राम का अगर अर्थ आप दो, राम इस दो तरह से बन सकता है। एक राम नाम वाला व्यक्ति, राम नाम वाला व्यक्ति जो दशरथ का पुत्र है, तो इस एक राम वैसा बन गया जिस उसका नाम रख दिया गया। ऐसी विवक्षा कि ये किस कौन सी धातु से कौन से प्रत्यय से बना, ये सब नहीं सोच रहे। तो राम नाम वाला व्यक्ति एक ऐसा होगा, और एक दूसरा कि रम धातु से करण अर्थ में अथवा अधिकरण अर्थ में घई प्रत्यय लगा के राम बना तो रमनते योगिनो अस्मिन इति राम, तो रम घई राम जो बनेगा वह कृदंत राम होगा। और राम नाम की जो संज्ञा है राम की, उस संज्ञा का अनुकरण मान लेंगे, उस संज्ञा को हमें बताना है तो वह कृदंत है कि नहीं है, ये सब चिंतन नहीं होगा। ठीक है, तो फिर भी वह जो राम है वह अर्थ वाला है कि नहीं है।
अर्थवत होगा।
अगर कृदंत मानते हैं तो वह इसका अर्थ क्या होगा, जिसके अंदर योगी इत्यादि लोग रमण करते हैं, ऐसा अर्थ होगा। और अगर इसको हम वैसे दशरथ का पुत्र मान करके इसकी प्रातिपदिक संज्ञा कर देते हैं तो यह अर्थ वाला है कि नहीं? अर्थ वाला है। यह राम कोई धातु है? नहीं है ना, धातु भी नहीं है। राम कोई प्रत्यय भी नहीं है और प्रत्ययांत भी नहीं है, अभी मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि कृदंत वाला पक्ष एक अलग पक्ष है और वो दशरथ का पुत्र राम वह अलग पक्ष है, तो दोनों तरह से इस राम की प्रातिपदिक संज्ञा आप कर पाएँगे। ठीक है, तो यह राम क्या हो गए ना, तो ये अर्थ है इसका एक दशरथ का पुत्र, ऐसा अर्थ है। फिर उसके बाद अधातु यानी धातु से भिन्न भी है, अप्रत्यय यानी प्रत्यय भी नहीं है और प्रत्ययांत भी नहीं है, तो क्या हो जाएगा, इसकी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। इससे क्या पता चला कि ऐसे कुछ शब्द जो इस तरह के गुण वाले होते हैं वो प्रातिपदिक कहलाते हैं, कहलाते हैं ना। प्रातिपदिक संज्ञा करने के लिए एक तुरंत बाद में एक दूसरा सूत्र भी है।
अच्छा कैसे जानेंगे कि राम अब व्युत्पन्न पक्ष में है कि व्युत्पन्न पक्ष
हाँ, ये व्युत्पन्न पक्ष और व्युत्पन्न पक्ष अपने मन पर होता है, अपनी विवक्षा पर होता है।
वक्ता
अगर आप उसके स्वरूप पर चिंतन करते हैं, उसके शब्द के स्वरूप पर, वह किसी की संज्ञा है या कुछ है, वैसे सीधे उठा लेते हैं, उसकी व्युत्पत्ति के पक्ष पे नहीं जाते हैं, तो वह अव्युत्पन्न पक्ष है, आपकी विवक्षा पर आश्रित है। और अगर आप उसमें देखना चाहते हैं कि कौन सा धातु लगा है, कौन सा प्रत्यय लगा है, तब हो सकता है कि उसका कुछ अर्थ बदल भी जाए।
क्योंकि शब्द भी तीन चार तरह के होते हैं। कुछ यौगिक होते हैं, कुछ योग रूढ़ होते हैं, कुछ यौगिक रूढ़ होते हैं। मतलब उसके व्युत्पत्ति पर ही रूढ़ होते हैं, कुछ शब्द की मतलब धातु और प्रत्यय लग के कुछ दूसरा अर्थ निकलता है, लेकिन उसका कुछ दूसरा ही अर्थ होता है, तीसरा अर्थ प्रकट होता है। तो ऐसे भी कुछ शब्द होते हैं, उसको शब्द के स्वरूप को हम सीधे ले लेंगे, व्युत्पत्ति पक्ष में नहीं जाएँगे, तो वो तब इससे प्रातिपदिक संज्ञा उसकी हो पाएगी। प्रातिपदिक संज्ञा करने के लिए दूसरा तुरंत बाद का सूत्र है, इसकी वृत्ति भी समझ गए होंगे आप सब। धातुम प्रत्ययम प्रत्ययांतम च वर्जयित्वा अर्थवत शब्द स्वरूपम प्रातिपदिक संज्ञम स्यात्। ठीक है,
इसके कुछ उदाहरण जैसे।
जैसे ये एक राम हो गया, यही अभी जो अकारांत पुल्लिंग हम बना रहे हैं, हरि मान लीजिए, ऐसे प्रातिपदिक बहुत सारे मान लीजिए, हरि मान लीजिए, पर हरि में भी कुछ कृदंत मान लेंगे, अलग कोई प्रत्यय उणादि प्रत्यय की कल्पना कर लेंगे, तो उसके भी कृतद्धित समासाश्च, ज़्यादातर की कृतद्धित समासाश्च से प्रातिपदिक संज्ञा होती, पर जहाँ पर व्युत्पत्ति पक्ष नहीं देखा जाता वहाँ इससे प्रातिपदिक संज्ञा होती। अभी कृतद्धित समासाश्च सूत्र पढ़ लेंगे, फिर दोनों में हम अंतर बता देंगे। तो अब इसकी वृत्ति में धातुम प्रत्ययम प्रत्ययांतम च वर्जयित्वा, धातु प्रत्यय और प्रत्ययांत को छोड़कर जो कुछ भी है वह शब्द स्वरूप प्रातिपदिक कहलाता है, यह अर्थ हुआ। अब इसके बाद तुरंत सूत्र आप लघु सिद्धांत कौमुदी में देखेंगे तो पंक्ति मिल जाएगी कृतद्धित समासाश्च, कृत तद्धित समासाश्च। इसको अभी यहाँ मिटा देते हैं, यहाँ मान लीजिए ऐसे लिख देते हैं कृत तद्धित समासाश्च। कृत ऐसे मैं डैश करके लिख रहा हूँ क्योंकि आपके पुस्तक में लिखा हुआ है कृत तद्धित समासाश्च, समासाह और फिर च। तो ये समझिए आप कि इसके अष्टाध्यायी में अगर आपको सूत्र में जो लिखे गए शब्द हैं उतने से ही अर्थ नहीं पता चलता, पिछले के सूत्रों के शब्दों से कुछ शब्द लेना पड़ता है। कृदंत, तद्धित और समास भी, ये इतना अर्थ है, कृत, तद्धित और समास भी।
प्रातिपदिक
तो अब इसके तुरंत पहले के सूत्र में चले जाएँगे। तुरंत पहले का सूत्र, इसके तुरंत पहले का सूत्र क्या है? 45 नंबर सूत्र अष्टाध्यायी में, अर्थवद धातुर प्रत्यय प्रातिपदिकम, वहाँ से प्रातिपदिकम शब्द की अनुवृत्ति आ जाएगी।
अर्थवत धातु प्रत्यय
तो कृत तद्धित समासाश्च प्रातिपदिकम, ये इसका अर्थ होगा। कृत मतलब कृदंत, तद्धित यानी तद्धित प्रत्यय अंत वाले, और समास जिनकी समास संज्ञा हो गई वो सभी भी प्रातिपदिक कहलाते हैं। च का अर्थ है भी, कृत मतलब कृत, कृत, कृत प्रत्यय होते हैं कुछ प्रत्यय जिनको हम वहाँ पर जब धातु रूप की प्रक्रिया समझेंगे, कृदंत प्रकरण पढ़ेंगे तो वहाँ विस्तार से समझेंगे, पर सामान्य रूप से ये बता देता हूँ कि धातु के बाद लगने वाला, धातु के बाद लगने वाला तिप्तस जी सिप्तस्थ वस्मस ये जो प्रत्यय हैं अठारह, इन अठारह प्रत्ययों से भिन्न जो प्रत्यय होते हैं वे प्रत्यय कृत कहलाते हैं। तो ये कृत प्रत्यय जो के जिसके अंत में है वो भी प्रातिपदिक कहलाएगा। प्रत्यय ग्रहणे तदंता ग्राह्य, प्रत्यय जहां ग्रहण किया गया है वहां प्रत्यय के ग्रहण में प्रत्ययांत का ग्रहण होता है। तो कृत से क्या अर्थ लेना है? कृदंत। कृत से क्या अर्थ लेना है? कृत अंत में जिसके हो ऐसी की प्रातिपदिक संज्ञा।
अच्छा कृत से तब प्रत्यय नहीं लिए जाएँगे।
हाँ, कृत से यहाँ प्रत्यय नहीं लिया जाएगा, कृत की प्रातिपदिक संज्ञा नहीं होगी, कृदंत की प्रातिपदिक संज्ञा होगी।
जैसे
जैसे तुमुन है, उस तुमुन की भी प्रा-, केवल प्रातिपदिक संज्ञा नहीं हो पाएगी, अनियर है उसकी प्रातिपदिक संज्ञा नहीं हो पाएगी, लेकिन तुमुन और अनियर जिसके अंत में हो उसकी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। ठीक, हाँ हाँ, वहाँ अप्रत्यय से अप्रत्ययांत का ही, वहाँ प्रत्यय का भी ग्रहण कर लिया गया था क्योंकि प्रत्यय भी अर्थ वाला है।
जबकि प्रत्यय से प्रत्यय और प्रत्यय दोनों का
तो अब इसके बाद ये देखिए, कृत यानी कृदंत, तद्धित यानी तद्धित प्रत्ययांत। ठीक, तद्धित प्रत्यय भी अष्टाध्यायी में चौथे अध्याय से शुरू हो जाते हैं, चौथे और पांचवें अध्याय में तद्धित प्रत्यय भरे पड़े हैं, बहुत सारे प्रत्यय। तो तद्धित के बाद फिर समास, यानी जिसकी समास संज्ञा हो जाती है। दूसरे अध्याय में आप देखेंगे पहले पाद में शुरू, दूसरे अध्याय का पहला और दूसरा पाद समास से भरा पड़ा है। कुल 108 सूत्र हैं समास के लिए। तो कृत जो हो या तद्धित जो हो, कृत यानी कृदंत, तद्धित यानी तद्धितांत और समास, इन तीनों की भी प्रातिपदिक संज्ञा होती।
प्रातिपदिक।
लिखा होगा वृत्ति में कृतः तद्धिताः समासाश्च तथा स्युः, ऐसा लिखा होगा ना,
कृत
कृत तद्धितान्तौ समासाश्च तथा स्युः।
कृत तद्धिता, कृत तद्धितांतौ। यहाँ देख लीजिए अंत वाला भी स्पष्ट दे दिया कि कृत तद्धितांत, कृत अंत में जिसके हो ऐसे, तद्धित अंत में हो जिसके ऐसे शब्द, ऐसे शब्द स्वरूप और समास भी प्रातिपदिक कहलाते हैं। अब राम की दोनों आधार पर हम प्रातिपदिक संज्ञा कर लेते हैं। राम मान लीजिए एक शब्द है, हमें सुबंत में कहीं भी पाठ्यक्रम में देखेंगे तो राम या बालक या किसी एक ऐसे अजंत शब्द की सिद्धि करनी रहती है। ये राम रहता है लेकिन बन जाता है रामा रामो रामा रामम रामो रामान, कैसे बन जाता है? इसके 24 अलग अलग रूप कैसे प्राप्त हो जाते हैं? संबोधन में भी तीन मिला के, तो ये कैसे प्राप्त होते हैं वह प्रक्रिया हम जानना चाह रहे हैं, उसकी भूमिका बना रहे हैं। तो अब ये समझिए कि इस यह जो राम है, इसमें रम धातु, इस राम में दो अं, एक अंश, दो अंश ऐसा है, एक रम धातु है और दूसरा है घई प्रत्यय। घई प्रत्यय में से केवल बचा है अ, रम में अ जुड़ जाएगा और घई प्रत्यय यित है, इसलिए रम की उपधा अ की वृद्धि हो जाएगी तो ये बन जाएगा राम। ठीक? मतलब राम अ, राम बन गया, यही वाला बन जाएगा, इस तरह की आकृति। तो अब ये मान लीजिए घई प्रत्यय क्या है? धातु के बाद लगता है और तिप्तस जी प्रत्ययों से भिन्न है। धातु के बाद लगने वाला तिप्तस जी प्रत्ययों से भिन्न प्रत्यय क्या कहलाएगा? अठारह तिप आदि अठारह प्रत्ययों से भिन्न प्रत्यय कृत कहलाता है। तो यह कृत प्रत्यय घई प्रत्यय अंत में है, इसलिए राम कृदंत भी है।
अच्छा वही कृदतिंग सूत्र जो।
हाँ कृदतिंग सूत्र है, कहता है कि तिंग प्रत्ययों से भिन्न जो है धातु के अधिकार में वह कृत कहलाते हैं।
कृत।
तो क्या हो जाएगा? राम, यह क्या है? कृदंत भी है। अगर राम, इस राम का अर्थ क्या लेंगे? व्युत्पत्ति अर्थ वाला नहीं लेना चाहेंगे। राम शब्द की व्युत्पत्ति वाला अर्थ नहीं लेना चाहेंगे कि रम धातु क्रीड़ा अर्थ वाला है, रमनते क्रीडनते, वो वाला अर्थ नहीं लेना है। अगर इस राम का अव्युत्पन्न पक्ष लेना है, दशरथ का पुत्र ऐसा अर्थ लेना है, तो आप अर्थवत पहले वाले सूत्र से कर लीजिए प्रातिपदिक संज्ञा। पर अगर इसकी व्युत्पत्ति भी देखनी है, व्युत्पत्ति लभ्य अर्थ लेना है कि रम धातु का करणाधिकरण की अनुवृत्ति आती है और फिर अकर्तरी कार्य के संज्ञायाम से घई मान लीजिए या हलश्च सूत्र से घई मान लीजिए, तो उस वो घई हम मान के जो राम बनाएँगे वह राम कृदंत होगा। तो कृदंत होने के कारण इसकी प्रातिपदिक संज्ञा, तद्धितांत की भी प्रातिपदिक संज्ञा होती है, यानी इसका भी सात, इसके भी चौबीस रूप प्राप्त होंगे। जिसकी भी प्रातिपदिक संज्ञा होती है सर्वनामों को छोड़कर सबके चौबीस रूप प्राप्त होते हैं, कुछ कुछ केवल बहुवचन में ही होते हैं, लेकिन ये समझ लीजिए सातों विभक्तियों में उनके रूप होंगे। तो अब ये तद्धितांत जो होंगे उनकी भी प्रातिपदिक संज्ञा होगी, उनके भी सभी विभक्तियों में रूप चलेंगे, ये भी जान रहे हैं। तद्धितांत का एक उदाहरण मान लीजिए कि दशरथस्य अपत्यम पुमान दासरथी बन गया। दशरथ से ये प्रत्यय लग के ये दाशरथी बन गया है, यह तद्धित प्रत्यय वाला है। अब कौन सा तद्धित प्रत्यय है, कौन सा कृत प्रत्यय है, ये कैसे पहचानेंगे आप? ये पहचानने के लिए थोड़ा सा डाउन लेवल में जाएँगे। जो प्रत्यय धातु के बाद लगा हो वह कृत प्रत्यय है, और जो प्रत्यय किसी धातु के बाद न लगा हो, किसी प्रातिपदिक के बाद लगा हो, दशरथ एक प्रातिपदिक के बाद लगा है, यह तद्धित है। जो प्रत्यय प्रातिपदिक के बाद लगा हो वह तद्धित है, और जो धातु के बाद लगा हो वह कृत है। तो अब समझ लीजिए यह राम कृदंत है, दाशरथी तद्धितांत है, इसकी भी प्रातिपदिक संज्ञा होगी। तद्धित पहले दाशरथ प्रातिपदिक था, लेकिन ये प्रत्यय लगने के बाद दाशरथी बन गया, वो भी प्रातिपदिक है। क्यों? क्योंकि तद्धित की भी प्रातिपदिक संज्ञा होती है और समास की भी प्रातिपदिक संज्ञा होती है। समास का उदाहरण सामान्य रूप से जान लेते हैं एक, ये राज, राजन बहुत प्रसिद्ध उदाहरण है ngस पुरुष सु, ऐसा समास होगा, पुरुष और सु, यह क्या है? यह एक समास है, षष्ठी समास है। समास होने के बाद अभी इस समास हम नहीं पढ़े इसलिए यह संक्षेप में ही बता रहे हैं। जब इस दोनों का हम लुक कर देंगे विभक्तियों का सुपो धातु प्रातिपदिक से समास है, इसलिए कृतद्धित समासाश्च से प्रातिपदिक कहलाएगा। और प्रातिपदिक में अगर कहीं भी प्रातिपदिक में सुऔजस इत्यादि प्रत्यय आते हैं तो उसको सुपो धातु प्रातिपदिक से लुक हो जाएगा। पर ये राजनगस पुरुष सु जो था वो समास था, इसलिए प्रातिपदिक कहलाया। अब इसमें ना क्या लोप भी होगा, राजपुरुष बनेगा। वो समास का उदाहरण, समास भी प्रातिपदिक कहलाता है, तभी समास होने के बाद शब्दों के रूप चलते हैं। ठीक है, तो कृदंत, तद्धितांत और समास भी प्रातिपदिक कहलाते हैं। अभी तक हमने क्या समझा कि प्रातिपदिक क्या कहलाते हैं। अब प्रातिपदिक के बाद एक चीज, हम्म,
नहीं राजन गस और पुरुष जो था तो उसमें राजन प्रातिपदिक है।
हाँ, राजन भी प्रातिपदिक है और पुरुष भी प्रातिपदिक है। क्या होता है कि दो सुबंतों का समास होता है। समास हमेशा पद विधि है। समास को क्या कहते हैं? पद विधि, यानी सुबंत शब्दों की विधि होती है। सुबंतों का समास होता है तो वहां सुप प्रत्यय भी दिखाना था। राजन ngस यह सुबंत है, वह पुरुष सु इस सुबंत के साथ समास को प्राप्त होगा।
तो ये राजन की किससे हुई प्रातिपदिक संज्ञा?
राजन की प्रातिपदिक संज्ञा यही कृतद्धित समासाश्च से मानेंगे, नहीं राजन क्या है, कृतद्धित समासाश्च से प्रातिपदिक नहीं मानेंगे, इसको हम उससे मान लेंगे। ये अर्थवद धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से राजन की प्रातिपदिक संज्ञा हो जाएगी। पुरुष का अगर हम वैसे व्युत्पत्ति वाला अर्थ लेना चाहते हैं तो पुरुष का कृतद्धित समासाश्च से मानेंगे, नहीं तो अर्थवद धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से मान लेंगे, पर वह अर्थ वाला है इसलिए प्रातिपदिक हो गई। तो ये प्रातिपदिक है, राजनगस पुरुष समास होने के कारण ये पूरा प्रातिपदिक था, इसलिए उसका लोप उसके बीच में आने वाली विभक्तियों का लुक हुआ, राजपुरुषा बन जाएगा। अब इसके बाद एक महत्वपूर्ण तथ्य ये आया कि ज्ञा प्रातिपदिकात सूत्र यहाँ पर अभी इसके बाद दिया हुआ है। एक सूत्र आ रहा है सौजस मौच्छस, तुरंत तीसरा सूत्र ये दे रहे हैं, पर इसके तुरंत पहले जो सूत्र दिया है, तुरंत बाद जो सूत्र दिया है ज्ञा प्रातिपदिकात प्रत्ययः परश्च, ये तीन में कोई वृत्ति नहीं लिखी होगी,
हम्म,
तीनों की संकलित वृत्ति एक साथ लिख दी गई है।
हम्म,
तीनों की संकलित वृत्ति, क्योंकि अधिकार सूत्र जो होते हैं वह विशेष कोई अर्थ नहीं प्रतीत करते हैं, वो पूरे अपने बॉर्डर को दिखा देते हैं कि यहाँ से इनका अधिकार है। तो तीन चीजों का अधिकार चल रहा है, तीन चीजों का अधिकार चल रहा है।
एक बार दोनों को मिला के बता दीजिए।
हाँ हाँ दोनों को मिला के कि कृत तद्धित समासाश्च और यहाँ अर्थवद धातुर प्रत्यय प्रातिपदिकम, इन दोनों में क्या भेद है? कृत तद्धित समासाश्च से आप उसी की प्रातिपदिक संज्ञा कहेंगे जिनको आप मानते हैं कि ये कृदंत है या तद्धितांत है या फिर समास है। पर जिनको आप नहीं मानते हैं कि ये तो ना तो कृत है, ना तद्धित है, ना समास है और फिर भी अर्थ वाले हैं, धातु नहीं है, प्रत्यय नहीं है, प्रत्ययांत भी नहीं है, उनको आप अर्थवद धातु प्रत्यय प्रातिपदिकम से मानेंगे। ठीक है?
प्रातिपदिक संज्ञा पहले करके तब उसके बाद ही उसमें हम प्रत्यय जोड़ेंगे।
हाँ हाँ अब वो आगे समझ रहे हैं, वही हम आगे समझ रहे हैं कि यहाँ पर आप अष्टाध्यायी अगर साथ में लेके आए हैं तो अष्टाध्यायी के चौथे अध्याय के पहले पाद का पहला सूत्र निकाल लेंगे, चार एक एक। वह सूत्र आपके सामने लघु सिद्धांत कौमुदी में भी लिखा हुआ है, ज्ञा प्रातिपदिकात लिखा है ना, चार एक एक।
जी।
तो ज्ञा प्रातिपदिकात सूत्र का क्या तात्पर्य है कि अब चौथे अध्याय के बाद अगर आपके पास गोपाल दत्त पांडे जी की अष्टाध्यायी होगी तो ज्ञा प्रातिपदिकात के बाद तुरंत बाद में प्रातिपदिकात को मोटे अक्षरों में लिखा होगा।
पूरा सर लिखा है मोटे अक्षर।
और हाँ ठीक है, ज्ञा प्रातिपदिकात वह मोटे अक्षरों में लिखा होगा, उसके बाद कोई संख्या लिखी होगी पाँच पाँच चार एक सौ साठ।
पाँच चार एक सौ साठ।
पांचवें अध्याय के चौथे पाद के 160 नंबर सूत्र तक उसकी आवृत्ति अनुवृत्ति जाएगी। यानी पाँच चार एक सौ साठ तक के जितने भी प्रत्यय बताए जाएंगे, तीसरे चौथे पांचवें अध्याय में प्रत्यय ही है ना, तो चौथे और पांचवें अध्याय में जितने भी प्रत्यय बताए जाएंगे वह कहाँ लगेंगे, या तो घी के बाद लगेंगे, या तो आप के बाद लगेंगे, या तो प्रातिपदिक के बाद लगेंगे। यह सूत्र कहता है ज्ञाप प्रातिपदिकात। पर वो चौथे अध्याय में कौन से प्रत्यय कहे गए हैं वो पहले जान लेते हैं। चौथे और पांचवें अध्याय में कौन से प्रत्यय कहे गए हैं वो जानते हैं। सबसे पहले सूत्र है, बड़ा सा सूत्र है, बहुत बड़ा सा, सौजस मौत्सष्टाभ्याम भिस ङेभ्याम भ्यस ङसिभ्याम भ्यस ङसोसाम ञोसुप। लंबा है उसका पदच्छेद में केवल लिखता हूं, आप जोड़ के लिख देंगे या पुस्तक में आपके सामने है ही। और उसकी वृत्ति में केवल वही लिखा है, उसकी वृत्ति में यही ऐसा ही लिखा होगा, सु औजस इति प्रथमा अम आउट शस इति द्वितीया। यहाँ आउट और शस में आउट छस लिखा होगा, स को छ हो गया सस छोटी से। फिर उसके बाद टा भ्याम भिस, टाभ्याम भिस इति तृतीया, गे भ्याम भ्यस इति चतुर्थी, ऐसे ही लिखा है ना, गे भ्याम और भ्यस, ये चतुर्थी का है, पंचमी का है ngसी भ्याम भ्यस।
षष्ठी का है ngस ओस आम,
गैस बना दीजिए।
ngस ओस आम। फिर अंतिम है नी ओस और फिर सुप, नी ओस सुप। ठीक है, ये क्या है? सूत्र में कहे गए प्रत्यय हैं। ऐसे भी सूत्र होते हैं जिसमें खाली खाली प्रत्यय ही लिखे रहते हैं, जैसे आप, आप धातु के अधिकार में तब्यत तव्या नियरह देखे होंगे, खाली प्रत्यय कहे गए, धातु के बाद ये सब प्रत्यय लगते हैं। ये सूत्र है, क्या कह रहा है कि सौजसमौष्टाभ्याम भी, ऐसे जोड़ के बोल देंगे सौजसमौष्टाभ्याम भी, ये इतने प्रत्ययों की लिस्ट है।
सर ये किस प्रकार का सूत्र कहा जाएगा?
यह सूत्र विधि सूत्र कहलाएगा क्योंकि यह विधान कर रहा है।
जी।
तो अब समझिए कि ये प्रत्यय होते हैं, ये प्रत्यय होते हैं, सु औजस अम औषष्टाभ्याम भी इत्यादि ये प्रत्यय होते हैं। कितने प्रत्यय हैं लिखे हैं? 21। ये 21 प्रत्यय होते हैं। इन्हीं प्रत्ययों को सु से शुरू होता है, प पे खत्म होता है, इसलिए सुप प्रत्यय भी कहा जाता है। और ये सुप प्रत्यय जिनके अंत में होते हैं वो सुबंत कहलाते हैं। ठीक है ना, वही सुबंत प्रक्रिया हमें समझनी है। अब यानी अब आप किसी भी शब्द का रूप बनाएंगे तो किसी भी शब्द के जो 21 या 24 रूप बन जाते हैं वो इन्हीं प्रत्ययों को लगने के बाद बनते हैं। सौजसमौत्स सूत्र में हमें और कुछ नहीं समझना है, हमें केवल यही समझना है। वृत्ति में लिखा होगा सु औजस इति प्रथमा, अम औत्सस इति द्वितीया, टाभ्याम भ्यस इति तृतीया, ज्ञेभ्याम भ्यस इति चतुर्थी, ऐसे सप्तमी तक लिखा है। तीन तीन को बांट दिया। अब ये पहला जो है ना वो एक वचन है, द्विवचन है, दूसरा वाला, तीसरा वाला बहुवचन है, ये भी आप जान लीजिए। तान्येक वचन द्विवचन बहुवचनान्यनेक सह ऐसा आएगा भी। तान्येक वचन द्विवचन बहुवचनान्येक सह ऐसा एक सूत्र आएगा कि यानी वो जो तीनों हैं वो एक वचन, द्विवचन और बहुवचन हैं। फिर एक चीज ये समझिए कि ये ऐसा है कि ज्ञा प्रात ये जो सूत्र है सौजसमौत्सस, यह किसके अधिकार में है? ये प्रत्यय हैं। जो भी प्रत्यय होते हैं वो बाद में लगते हैं, जो भी प्रत्यय होते हैं बाद में लगते हैं।
बाद में लग
प्रत्यय परश्च, परश्च बाद में लगते हैं। अब इन प्रत्ययों को आप किसके बाद लगाएं? क्या धातु के बाद लगाएं या प्रातिपदिक के बाद लगाएं? तो अष्टाध्यायी में एक ऐसे छोटे मतलब छोटी दृष्टि से देखेंगे आप ऐसे तो अलग-अलग देश हैं, जैसे इस धरती पर अलग-अलग देश हैं, वैसे अष्टाध्यायी में भी छोटे-छोटे देश समझ लीजिए।
सर पर इनको परश्च जैसे परश्च का बोध इनसे इनमें कहाँ से होगा?
हाँ अभी बताते हैं। तो ये समझ लीजिए अष्टाध्यायी में भी ऐसे छोटे-छोटे देश हैं, कुछ बड़े देश हैं और कुछ छोटे-छोटे देश हैं। जैसे ये उत्तर प्रदेश भी है और भारत भी है। तो ऐसे भी ये प्रत्यय किस देश में आया है वो देखना है, किसके अधिकार में आया है, किस बॉर्डर में आया है ये भी देखना है। तो ये चार एक दो नंबर सूत्र है।
चार एक दो नंबर, चौथे अध्याय के पहले पाद का दूसरा नंबर सूत्र है। चार एक एक नंबर सूत्र तुरंत पहले देखेंगे, चार एक एक नंबर सूत्र तुरंत पहले, तो वहाँ से एक दूसरा बॉर्डर शुरू हो रहा है। ये बॉर्डर शुरू होने के बाद तुरंत पहला सूत्र है ज्ञा प्रातिपदिकात, है ना, ज्ञा प्रातिपदिकात।
जी।
वह कहता है कि अब इस सूत्र के बाद आप देखेंगे ये सूत्र में कुछ नहीं है, सूत्र जो इतना बड़ा सा लिखा हुआ है, बड़े से सूत्र को आप पदच्छेद करके वृत्ति में लिखा है कि ये इतने 21 प्रत्यय होते हैं बस।
अच्छा इक्कीस प्रत्ययों से अभी चौबीस आप बता रहे थे बनेंगे।
और हाँ हाँ 21 प्रत्ययों से 24 रूप कैसे बन जाते हैं, उसके लिए एक सूत्र है संबोधने च। संबोधने च जब आप विभक्त अर्थ प्रकरण पढ़ेंगे तो वहां पर प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्रे प्रथमा, ये तीनों प्रथमा है ना, सुओजस प्रथमा है, अम ओट्सस द्वितीया है, तो प्रातिपदिकार्थ लिंग परिमाण वचन मात्र में कहना है, इतने सारे अर्थ कहने हैं तो प्रथमा शब्द, प्रथमा विभक्ति लगाइए, प्रथमा विभक्ति वाले प्रत्यय। और संबोधने च, संबोधन में भी प्रथमा विभक्ति ही लगाइए, किसी को संबोधन करना है तो उसमें भी प्रथमा ही लगाइए, पर संबोधन में ये वाला थोड़ा सा बदल जाता है और कुछ ज़्यादा बदलाव नहीं आते, तो कुल 21 प्रत्यय से 24 रूप आ जाते हैं। ठीक है, अब ये समझ लीजिए कि हमें ये समझना है कि ये प्रत्यय लगाने हैं हमें, किसी भी शब्द के अगर रूप बनाने हैं तो किसी भी शब्द के रूप बनाने के लिए ये प्रत्यय लगा देना है। प्रथमा एक वचन बताना है तो सु लगा देना है, प्रथमा द्विवचन बनाना है तो औ लगा देना है, प्रथमा बहुवचन बनाना है तो जस लगा देना है। ऐसे ही सप्तमी तक आपको समझना है। तो अब ये प्रत्यय किसके बाद लगाएं, ये समझने के लिए तुरंत बाद का सूत्र समझेंगे, ज्ञा प्रातिपदिकात। ज्ञा प्रातिपदिकात में तीन शब्द हैं। ये 21 प्रत्यय आप अपने मन में रखेंगे, 21 प्रत्यय होते हैं, इन्हीं 21 प्रत्ययों से सभी शब्द बनते हैं। इसके बाद का सब सूत्र समझने के बाद, इसके बाद तीन सूत्र हैं, तीनों सूत्र एक साथ समझते हैं। एक है ज्ञाप प्रातिपदिकात, बहुत सरल है। ज्ञाप, ये ज्ञाप क्या है? ज्ञाप में ऐसा है दो चीज, एक ङी है और एक है आप। ङी और आप, ये ज्ञाप। और तीसरा शब्द है जो आप अभी अभी जिस शब्द के बारे में जान चुके हैं, प्रातिपदिकात। प्रातिपदिकात मतलब प्रातिपदिक के बाद। ये सभी अब इस सूत्र के बाद जो भी प्रत्यय कहे जाएंगे वो सभी प्रत्यय या तो ङी के बाद लगेंगे, या तो आप के बाद लगेंगे, या तो प्रातिपदिक के बाद लगेंगे। ये ङी क्या है, आप क्या है, वो अगर स्त्री प्रत्यय पढ़े हैं तो ङी मतलब ङीप, ङीस, ङीन, ये तीन स्त्री प्रत्यय हैं। आप यानी चाप, टाप, डाप, ये तीन स्त्री प्रत्यय हैं।
तो ये ङी आप यानी स्त्री प्रत्ययों के बाद और प्रातिपदिकों के बाद आने वाले प्रत्यय होंगे, जो प्रत्यय बताए जाएँगे, ठीक है? और बाद होंगे या पहले होंगे, ये अभी नहीं पता चला। प्रत्यय, वो जो सुओजस वो क्या है, वो प्रत्यय है। क्यों? क्योंकि प्रत्यय के अधिकार में आते हैं। प्रत्यय सूत्र कहता है कि इसके बाद जो कुछ भी आएँगे वो सभी प्रत्यय हैं। और परश्च सूत्र क्या कहता है कि वो जो भी प्रत्यय हैं वो बाद में ही लगेंगे।
हम्म,
परश्च यानी बाद में ही लगेंगे, नहीं तो कोई राम के पहले ही सु जोड़ने लगेगा।
हम्म।
सु राम ऐसा नहीं जोड़े, राम सु जोड़े। प्रत्यय कहाँ होंगे? पर में ही होंगे। ये तीनों सूत्र का अर्थ है। ज्ञा प्रातिपदिकात क्या कहेगा? ज्ञी आप या प्रातिपदिक से ही प्रत्यय लगेंगे, से ही। लेकिन अब नी आप प्रातिपदिक से पहले लगाएँ या बाद में लगाएँ, तो ये प्रत्यय जो होते हैं वो पर में होते हैं, ऐसा परश्च सूत्र समझाएगा, ठीक है। तब कोई भी प्रातिपदिक हम ले लेंगे। एक प्रातिपदिक का उदाहरण हम पकड़े हैं कि वह प्रातिपदिक कौन सा है?
अच्छा चार एक एक ये वाला सूत्र है ज्ञान प्रात ये प्रातिपदिका और दो नंबर पे है और सस।
हाँ जी, हाँ, सौजसम जी,
तो मतलब ये कहता है कि प्रत्यय बाद में लगे।
हाँ। ये जो देखिए तीन एक एक नंबर का सूत्र है, अष्टाध्यायी अगर देखे होंगे तो प्रत्यय, वो कहता है तीसरा चौथा पांचवा ये तीन अध्याय प्रत्यय वाले हैं।
हाँ। हम्म।
और तीन एक दो नंबर सूत्र है परश्च, वो कहता है कि जो भी प्रत्यय होते हैं वो बाद में ही लगते हैं।
पर बाद में।
फिर अब वो सभी प्रत्यय कुछ ऐसे होते हैं जो धातु के बाद लगते हैं, वो तीसरे अध्याय में देख चुके हैं। अब जो प्रत्यय आने वाले हैं वो प्रातिपदिक के बाद लगेंगे। क्यों? क्योंकि ज्ञा प्रातिपदिकात का बॉर्डर शुरू हो गया, अधिकार शुरू हो गया किसका? ज्ञा प्रातिपदिकात का, चार एक एक से। यानी चौथे अध्याय में और पाँचवें अध्याय में जो भी प्रत्यय कहे जाएँगे वो ज्ञा ज्ञ के बाद या आप के बाद या प्रातिपदिक के बाद लगेंगे।
अच्छा तो ऊंग और ती जो बच जाता है वो उनके अंदर में फिर सु कैसे लगेगा?
हम्म। उंग और ती, उंग और ती जो प्रत्यय है ना, उसमें से ती एक तद्धित के अधिकार में आ जाता है। और उंग के लिए इसीलिए एक परिभाषा भी बनानी पड़ी कि प्रातिपदिक ग्रहण लिंग विशिष्टस्यापि ग्रहण। प्रातिपदिक ग्रहण में अगर कहीं लिंग, कहीं किसी कारणवश किसी लिंग का ग्रहण नहीं हो पा रहा है तो किसी शब्द का और उसमें अर्थ है तो लिंग विशिष्ट है तो उसका भी ग्रहण हो जाता है। उस परिभाषा के अनुसार ऊंग का ग्रहण होगा, ऊंग प्रत्ययांतों का। तो अब ये समझिए कि यहाँ तक समझ गए कोई प्रातिपदिक होगा, उस प्रातिपदिक के बाद हमें सुऔजस अमोर्सस यानी 21 प्रत्यय जोड़ने हैं तो शब्द रूप बनेंगे। तो एक प्रातिपदिक हमने देखा था, प्रातिपदिक कौन सा था? राम।
अच्छा एक मिनट। ये मतलब कृदंत तो, तो प्रातिपदिक हो गया तद्धित भी प्रातिपदिक हो स्त्री प्रत्यय न कृदंत है न तद्धित है।
हम्म हम्म।
इसीलिए उसको कृतद्धित समास नहीं।
हाँ हाँ। स्त्री प्रत्यय में जो सभी प्रत्यय हैं, टाप चाप डाप गीप गीस गीन, ये सभी प्रातिपदिक के अंतर्गत नहीं आते।
ये तद्धितांत नहीं है।
अगर प्रातिपदिक के अंतर्गत आए तो ज्ञाप ग्रहण करना ज़रूरी नहीं था।
नहीं था।
घी और आप कह दिया ना सूत्र में पाणिनि भगवान ने।
हम्म।
तो अब ये समझिए कि ये राम एक प्रातिपदिक है।
क्यों सर ये कृदंत नहीं होता वो प्रातिपदिक ये कृदंत नहीं होता?
कौन?
ये
क्योंकि धातु के बाद नहीं लगा है। टाप डाप चाप गीम गीस गीन।
हाँ।
धातु के बाद लगता है वही कृदंत होता है।
जी जी।
तो अब समझिए, ये राम है ना, ये प्रातिपदिक है। हम इसे पे चलेंगे। राम क्या है? एक प्रातिपदिक है। इस प्रातिपदिक के बाद हमें सुओजस इत्यादि प्रत्यय जोड़ने हैं। यहाँ तक हम पहुँच गए हैं। तो अब इसके तुरंत बाद क्या है? यहाँ प्रातिपदिकात प्रत्यय परश्च ये तीनों वृत्त सूत्र पढ़ने के बाद लिखा होगा इत्यधिकृत्य। इन तीनों का अधिकार चल रहा है। इति अधिकृत्य, इन तीनों का अधिकार चल रहा है।
अधिकृत
ज्ञा प्रातिपदिकात के अधिकार चलने के बाद के कारण यह पता चलता है कि ये प्रातिपदिक से प्रत्यय लगेंगे, प्रातिपदिक से लगेंगे, और प्रत्यय के अधिकार में होने के कारण पता चलता है कि ये सभी प्रत्यय हैं।
हम्म।
और परश्च के कहने के कारण यह जो ज्ञा प्राति, ये जो प्रत्यय हैं वो ज्ञा प्रातिपदिक के पर में होंगे।
बाद में लगेंगे।
ठीक? तो ये तीनों का अधिकार हो गया, इसलिए क्या पता चल रहा है, वृत्ति में लिखा होगा ज्ञंतादाबंतात प्रातिपदिकाच। ज्ञंतात मतलब ज्ञंत से, घी जिसके अंत में हो ऐसे, आबंतात मतलब आप जिसके अंत में हो, टाप चाप डाप जिसके अंत में हो,
चाप चाप चाप।
अच्छा आप आप इतने हैं तीन।
तथा हाँ आप तीन ही हैं, घी और आप, आप या घी यानी यही तीन, घी मीस घीन, आप यानी यही तीन, आप टाप चाप डाप, इन तीनों से तथा प्रातिपदिकात, प्रातिपदिक के परे स्वादय प्रत्यय, इन सब के बाद सु आदि जितने भी प्रत्यय दो अध्यायों में कहे जाएँगे वो सभी प्रत्यय होते हैं। ठीक है।
तो सर यहाँ स्वादय से ये इक्कीस का ही ग्रहण होता है।
स्वादय से सूल से लेकर के पांच चार एक सौ साठ तक के जितने भी प्रत्यय हैं सभी,
हम्म।
जी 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 जी।
ठीक। तो अभी सुआदय सुप अगर केवल कहे होते तो उन्हीं इक्कीस का ग्रहण होता, पर सु आदय कह दिया तो सु से लेके एक सौ दो अध्याय में जितने भी प्रत्यय हैं सभी प्रत्यय हैं।
हम्म। सबको ग्रहण
अब सु आदि प्रत्यय होंगे किसके बाद, ग्यंत के बाद या आबंत के बाद या प्रातिपदिक के बाद। इसके तुरंत बाद सूत्र है सुपह। सुपह सूत्र दो ही शब्द हैं, कौन सा?
सुपर।
दो ही वर्ण, मुख्य रूप से बड़े दो वर्ण दिख रहे हैं पर चार हैं इसमें। सुपह, इसको क्या समझना है? सुपह इस सूत्र का नंबर क्या है?
एक चार एक सौ तीन।
एक चार एक सौ तीन। एक चार एक सौ दो निकालेंगे सूत्र तो तुरंत पता चल जाएगा। अष्टाध्यायी में निकालेंगे एक चार एक सौ दो, वहां मिल जाएगा तान्येक वचन द्विवचनान्येक सह, ऐसा कोई सूत्र मिलेगा।
बोलो।
कहते हैं कि सुपह यानी
एक चार एक सौ दो। ये ये है तो।
हाँ इसी में देखो एक सौ दो। वो ऊपर
103 से पहले का सूत्र देखेंगे आप तो वहाँ पता चलेगा।
हम्म, मिल गया।
तान्येक वचन द्विवचन बहुवचनान्यक सह ऐसा मिल जाएगा ना? और उससे तुरंत पहले तिंगस त्रीणी त्रीणी प्रथम मध्यमोत्तमा था।
जी जी।
हाँ।
वो वो नहीं लेना है। उसको मान लीजिए, तिंग में जो तीन तीन है ना, ती, तस, झी, सिप, थस, थ, मिप, वस, मस, ये तीन प्रथम, मध्यम, उत्तम कहलाते हैं। लेकिन उन तीनों में भी जो एक है ना, वो एक वचन, द्विवचन और बहुवचन कहलाते हैं। वहाँ से एक वचन, द्विवचन, बहुवचनान्यक सह की अनुवृत्ति आती है सुपह में। ठीक है? सुपह में अनुवृत्ति आती है ना, तान्यक वचन, द्विवचन से। तो सुपह भी एक वचन, द्विवचन, बहुवचन कहलाते हैं। सुप में भी जो इक्कीस हैं, वो पहले यानी सु, अम, टा, ये ये जो इस लाइन वाले हैं, वो एक वचन कहलाते हैं। फिर औ, औट, भ्याम भ्याम भ्याम, ये वाले जो लाइन में हैं, वो सभी द्विवचन कहलाते हैं।
हम्म।
जस, शस, भीस, ये लाइन वाले जो हैं, वो सब बहुवचन कहलाते हैं, एक एक करके। तो ये सुपह सूत्र का अर्थ है। सुपह सूत्र कहेगा कि सुप में भी सुपह त्रीणी त्रीणी, सुप में जो तीन तीन हैं, वह वचन, तीन तीन वचन जो है, वो एक सह मतलब पहले से लेकर के एक वचन, द्विवचन, बहुवचन संज्ञानी एक वचन, द्विवचन और बहुवचन कहलाएगा। एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, ऐसे फिट कर लेना है। ठीक है? सातों विभक्तियों में ये होंगे। यह किस सूत्र ने कहा? सुपह ने। इसके बाद अगला सूत्र है द्वेक और द्विवचनिक वचन। अगर द्वेक और सब बहुत सरल है, ये सब विषय आपको पता है पता है, पर सूत्र भी है, हर एक चीज के लिए सूत्र है, क्योंकि सूत्र के बिना कोई चीज, कोई काम होता नहीं। द्वेक और द्विवचन एक वचन है। अगर दो चीज कहना है, दो बातें को बताना, दो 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 चीजों को बताना है तो द्विवचन, एक को बताना है तो एक वचन, यही सूत्र का अर्थ है।
जी।
द्वेकयोः द्विवचन एक वचन, द्वित्व एकत्वयोः एतौ स्तः। अगर द्वित्व बताना है किसी चीज का, दो लेखनी है, दो लेखनी है तो दो लेखनियों द्विवचन वाला बनाना पड़ेगा, और अगर एक ही बताना है तो एक वचन ही लगाना है, सु लगाना है लेखनी। ठीक, अगर दो बताना है तो द्विवचन लगाइए, एक बताना है तो एक वचन लगाना है। ये कौन सा सूत्र कहेगा? द्वे और द्विवचन एक वचन। सरल है ना, कोई प्रश्न तो नहीं है इसमें।
जी जी।
और इसके बाद सूत्र समझ लीजिए। तो अब हमें अगर राम एक ही है ऐसा बताना है तो एक वचन वाला प्रत्यय लगाएँगे कि नहीं?
हम्म।
लगाएँगे।
एक वचन वाला प्रत्यय लगाएँगे। एक वचन वाला प्रत्यय कौन सा है?
सु।
सु।
राम के बाद हम सु लगा दें। अब देखिए रामा कितना जल्दी बनता है।
सर एक वचन वाला तो हम भी हो जाएगा।
राम के हाँ पर पहले प्रथमा में बनाएँगे कि द्वितीय में? पहले आप द्वितीय से प्रारंभ करेंगे।
नहीं नहीं प्रथमा से।
हाँ तो प्रथमा का सुप्रत्यय हमने एक वचन बताने के लिए हमने लगा दिया सु, राम और सु लगा दिया। हो गया, यहाँ तक पहुँच गए प्रभु जी। तो अब इस स्थिति में सु जो है ना, उसके लिए हमने एक सूत्र पढ़ रखा है, उपदेश जनुनासिक इत।
इति।
पढ़ रखा है कि उपदेश अवस्था में जो भी अनुनासिक स्वर वर्ण होता है वह इत कहलाता है। उपदेश अवस्था में जो भी अनुनासिक स्वर वर्ण होता है वह इत कहलाता है।
वही संज्ञक होता
ठीक है?
हम्म।
तो अब मान लीजिए यह सु क्या है, अनुनासिक है, ऐसा वाला है, सु है। इसमें से अच यानी स्वर वर्ण जो उ है वह उपदेशे जनुनासिक इत सूत्र के कारण इत संज्ञक है। और जो भी इत संज्ञक होता है उसका तस्य लोपः सूत्र से लोप हो जाता है। शुरुआत में हम पढ़ चुके हैं उसको। तो तस्य लोपः सूत्र से उसका लोप हो जाएगा सु में से उ का। लोप कर दें हम,
जी।
हम्म।
सु में से उ का लोप हो जाएगा तो केवल बचेगा, केवल बचेगा स। ये स बचेगा, यहाँ तक पहुँच जाएँगे ना।
जी।
अब इसके बाद
अच्छा ये जब लोप ही करना था तो सीधे सा प्रत्यय जोड़ देते क्या?
हाँ, अनुबंध करणार्थश्च प्रत्यय जो होते हैं ना, बहुत सारे अनुबंध लगते हैं और अनुबंधों का अलग अलग प्रयोजन होता है, बहुत सारा प्रयोजन होता है। तो वह अनुबंध का प्रयोजन चिंतनीय है, पर अनुबंध के बिना कोई भी प्रत्यय होता नहीं है और अनुबंधों के बहुत सारे प्रयोजन होते हैं। कोई अगर कहीं ऊ लगा दिया है तो उससे अलग स्वर होगा, ई लगा दिया तो अलग स्वर होगा, स्वर से भेद पता चल जाता है। और स्वर ही नहीं, कहीं का लगाया है तो गुण वृद्धि को निषेध करने वाला हो जाता है। मतलब जो भी संज्ञक वर्ण लगाए जाते हैं प्रत्यय में, वह बहुत सारे प्रयोजन के होते हैं। तो ऊ है, वह क्या है, अनुनासिक था, उसकी संज्ञा हो गई, तस्य लोपा से लोप हो गया।
सर अनुनासिक तो दिखता ही नहीं अनुनासिक
अनुनासिक दिखता नहीं है, इसलिए एक परिभाषा है प्रतिज्ञानुनासिक्या पाणिनीया।
जी।
प्रतिज्ञानुनासिक्या पाणिनीया।
पाणिनि।
पाणिनीय लोग जो है ना, भगवान पाणिनि के चेले लोग जो हम जैसे लोग हैं, वो सब लोग क्या कहते हैं, प्रतिज्ञानुनासिक होते हैं।
जी।
मतलब जहाँ भी देखते हैं कि यहाँ संज्ञा हो सकती है, संज्ञा होने से ही काम चलेगा, वह मान लेते हैं कि यह अनुनासिक है।
अनुनासिक है।
संज्ञा होने से ही काम चलेगा जहाँ ऐसा मानते हैं, वहाँ मान लेते हैं कि ये अनुनासिक है। और जहाँ संज्ञा के बिना काम चल जाता है वो अनुनासिक नहीं है। क्यों? क्योंकि आजकल ऐसा चिन्ह बहुत कम लोग उदात, अनुदात, स्वरित, अनु, अनुनासिक ये सब चिन्ह लगाना कम कर दिए हैं लोग। और सूत्र में तो वो दिखता नहीं है, सूत्र में ऊ अनुनासिक था तो भी वो औ हो गया है।
हम्म।
सु में उ अनुनासिक था, उसके जगह पे भी वह हो गया है ना, तो वह तो अनुनासिक लगाएँगे नहीं, ठीक।
जी।
तो ये कैसे पता चला कि वो अनुनासिक था? तो यह चिंतनीय है, फिर भी सु में से उ की इत संज्ञा हो गई।
या वाला भी अनुनासिक भी होते हैं।
हाँ, या वाला अनुनासिक भी होते हैं। तो अब देखिए, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा संधि के विषय में हम वो सब पढ़ चुके हैं, तोरली सूत्र बताते समय भी उसको और बताया था विस्तार से।
या
तो राम स हो गया, राम स यहाँ तक पहुंच जाएंगे। किसी भी, अब ये सुप प्रत्ययांत है कि नहीं?
हम्म है।
हम्म
सुप प्रत्ययांत है, सुप तिंगंतम पदम से इसको पद मानेंगे कि नहीं?
ऐसे
हम्म
मानेंगे।
राम स एक पद है और किसी भी पद का अंतिम वर्ण स आता हो अथवा सजुष एक निपात है उसका अंतिम वर्ण मूर्धन्य श हो, उसका स स जुषो रूह विसर्ग संधि में हम सूत्र पढ़ चुके हैं, उस सूत्र के अनुसार रू हो जाता है, रू हो जाता है ना।
हम्म
स के स्थान पे क्या हो जाता है? रू। तो स को हटा देंगे हम, स के स्थान पे ले आएंगे रू, राम और रू। ये जैसे सु में से उ अनुनासिक था, वैसे रू में से भी रू भी, र उ भी अनुनासिक है, ठीक है। जैसे सु में से उ की उपदेश अनुनासिक इत से इत संज्ञा हो गई थी, वैसे रू भी वैसी तरह का है, इसमें भी उ की अनुनासिक से उपदेश अनुनासिक इत से इत संज्ञा होगी और तस्य लोपा से लोप हो जाएगा, ठीक है।
लोप होगा।
तो क्या हो जाएगा? अगली स्थिति आएगी राम र हो जाएगा ना। यहां तक पहुंचने में अगर किसी को दिक्कत नहीं तो अगला सूत्र समझना।
सर अनुनासिक लिख भी सकते हैं नहीं भी लिख सकते।
हम्म, अनुनासिक लिखे या ना लिखने हो कोई दिक्कत नहीं।
दिखाई नहीं देते बहुत जगह।
प्रतिज्ञा अनुनासिक क्या है, पाणिनीय है, ये समझते हैं।
प्रतिज्ञा कर लेते हैं, मान लेते हैं।
हाँ, मान लेते हैं कि ये अनुनासिक है। तब समझ लीजिए राम र यहाँ तक पहुंच जाएंगे। अब यह जो राम और र ऐसी स्थिति आई, इस स्थिति में वर्णों को देखना है और अगला सूत्र समझना है। र है, र वर्ण है ना, र के बाद आ है, आ के बाद माँ है, माँ के बाद फिर आ है, आ के बाद फिर र है, लेकिन र के बाद क्या है?
अवसान है।
र के बाद कोई वर्ण नहीं है। वर्णों का विराम हो गया है, छुट्टी पड़ गई है। वर्णों का क्या हो गया है?
लॉकडाउन हो गया।
विराम हो गया है, समझ लीजिए लॉकडाउन हो गया है। तो अभी इसके बाद कोई वर्ण नहीं, र के बाद तो आ है, आ के बाद माँ भी है, लेकिन इस र के बाद कोई नहीं। इस र के बाद क्या है? विराम है। ये जो खाली जगह है इसको विराम कहा जाता है।
हम्म
वर्णानाम अभाव, विराम मतलब वर्णों का अभाव। वृत्ति में लिखा होगा विरामो वसानम, अगला सूत्र तुरंत यही है, विरामो वसानम, है ना।
हम्म
वो कहता है कि वर्णों का अभाव अवसान कहलाता है, वर्णों का अभाव होना अवसान कहलाता है। तो यहाँ वर्णों का अभाव है, इस जगह को आप क्या कहेंगे? ये जो जगह खाली जगह दिख रही है ये अवसान है, ठीक है।
ये जो खाली जगह है, इस खाली जगह को आप क्या कहेंगे?
अवसान।
अवसान। क्यों? खाली जगह है, वह है विराम। खाली जगह है, वह है वर्णानाम अभाव। उसको अवसान संज्ञा कहेंगे। लिखा होगा वर्णानाम अभाव अवसान संज्ञा स्यात्। वर्णों का जो अभाव है वह अवसान संज्ञक कहलाता है। कहलाता है ना? तो राम और राम र के बाद जो ये वर्णों का अभाव अवसान है। और तुरंत बाद का सूत्र आप समझ लीजिए, ऋत्व विसर्ग वो लिखा नहीं है, वो सूत्र विसर्ग करने वाला सूत्र पहले हम जान चुके हैं, इसलिए यहाँ नहीं लिखा है, पहले वो पंचसंधि में बता चुके हैं। खर अवसान और विसर्जनीय, वह कहता है कि खर अगर रेफ के तुरंत बाद, ये रेफ यानी र, र के तुरंत बाद कहीं वो आता है खर प्रत्याहार का वर्ण।
खर प्रत्याहार या अवसान?
खर प्रत्याहार का वर्ण यानी तेरह वर्ण, ख फ छ ठ छ ट क प श श श, ये तेरह वर्ण आते हैं, या फिर कोई भी वर्ण नहीं आता, वर्णों का अभाव आता है। वीर अवसान, खर अवसान यो, खर हो या अवसान हो रेफ के बाद, तो रेफ के स्थान पे विसर्ग हो जाता है। खर अवसान यो विसर्जनीय। ये रेफ है, इस रेफ के स्थान पे क्या कर देंगे? विसर्ग कर देंगे। क्यों? क्योंकि इसके तुरंत बाद अवसान है। तो क्या हो जाएगा? ये रामः प्रथमा एक वचन का बन गया। इसी तरह बनता है ना रामः।
हम्म।
तो इस पाठ में हमने देखा कि किस तरह से भूमिका बनाने में ज्यादा समय लगा। अभी तक रामः बताने में जितना समय लगा है उससे कम समय में आ बाकी के बीसों रूप को समझ सकते हैं।
अच्छा ये राम रा के स्थान पर ही विसर्ग हुआ जैसे खर प्रत्याहार जब परे होते हैं तो खर के बाद विसर्ग होता है।
हम्म नहीं, रा, रा के तुरंत बाद खर प्रत्याहार का कोई वर्ण है तो भी विसर्ग हो जाता
हम्म।
दूसरा को विसर्ग।
है। हम्म जैसे मान लीजिए राम यहाँ तुरंत बाद में करोति होता,
अच्छा मान रामर करो।
तो रामर करोति होता तो भी का खर में आता, इसलिए इसको विसर्ग हो जाता, राम करोति।
अच्छा मतलब विसर्ग रेफ को ही होगा।
हाँ, रेफ को ही होगा, रेफ को विसर्ग होता है, लेकिन कब? यदि रेफ के बाद खर हो या अवसान हो।
अच्छा रेफ को विसर्ग होता है ये कहाँ लिखा?
रेफ को विसर्ग होता है, यहाँ अधिकार आता होगा। खर अवसान या विसर्जन, यहाँ वहां से देख लीजिए, खर अवसान या विसर्जन यहाँ वहां क्या होगा, किस सूत्र का अधिकार आता है। खर और अवसान होगा तो विसर्ग हो जाता है रेफ का।
कहाँ है व्यंजन व्यंजन।
तो अब अभी देख लीजिए, कोई समय है वो देख लीजिएगा।
अवसान व्यंजन।
तो इस, इस पार्ट में, इस भाग में हमने राम शब्द से रामः कैसे बन जाता है वो देख लिया। इसके बाद, बाद के तुरंत के भाग में हम देखेंगे रामो रामाः रामम रामो रामान इत्यादि कैसे बनते हैं। जितना समय इसने लिया उससे कम समय में हम आगे बाकी के सभी रूप समझ जाएंगे, क्योंकि ये भूमिका बनानी थी इसलिए इस पाठ में इतना ही। इसके बाद के पाठ को हम अगले भाग में देखेंगे। नमः संस्कृताय।